नमस्कार दोस्तों, स्वगत है सबका ट्राक्टर कारवा हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम जानने वाले हैं उन्सट शत्थिस करतार के मॉडल के बारे में जो एक सूपर आकरशित दिजाइन वाला और एक अद्बूद और शक्तिशरी ट्राक्टर है करतार ट्राक्टर दोरा लॉंच किया गया एक प्रभावी ट्राक्टर है तता घेट पर प्रभावी कार्य के लिए सभी उढ़नत टक्निक के साथ आता है यहां हम करतार उन्सट शत्थिस के ट्राक्टर की सभी विश्षिष्टा है गुनवत्ता एव उचित कीमत देखने वाले हैं तो वीडियो अन्तक देखते रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं अगर बात करेंगे हम इसके फ्रंट लूक की तो इसमें हेड लैंप काफी अच्छी दिखाए दे रही है साथ ही इसमें आपको ब्लैक कलर की ग्रिल भी दिखाई देगी हेवी बंपर के साथ एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल आपको देखने को मिलने वाला है यानि कि आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं और मेटरियल भी काफी हेवी इसमें यूज़ किया गया हो अगर बात करें करतार उनसट चटिस के ट्रेक्टर के इंजिन की तो ये ट्रेक्टर हमें 60 HP के साथ आता है साथ ही इंजिन ख्षमता मैदान पर कुषल माइलिज प्रदान करती है अगर बात करेंगे हम इसके सिलिंडर की तो ये ट्रेक्टर हमें चार सिलिंडर में देखने को मिलने वाला है साथ ही एक ताली सो साथ सीसी का इंजिन भी हमें देखने को मिलने वाला है साथ ही इस ट्रक्टर में हमें dry type air filter भी देखने को मिलता है इस ट्रक्टर में हमें dual acting power steering देखने को मिलती है जो काफी smooth अब हम थोड़ा सा और थोड़ा सा पीछे आते हैं अगर हम बात करेंगे इस ट्रक्टर के diesel pump की तो बोश का simple सा fuel pump हमें इसमें देखने को मिलता है साथ ही य दोड़ा सा और हम पीछे हाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस ट्रक्टर में heat guard भी लगाए हो है यानि कि जो मोटी तगडी glass यहाँ पे लगाए हो है जिसकी वज़े से जो आगे वाली की जो heat है या फिर जो radiator के अंदर से जो heat पैदा होती है और जो हमारे pair पर लग सकती है उसके लिए यहाँ पे heat guard भी दिये होए हैं अगर बात करें इस ट्रक्टर के transmission की तो इस ट्रक्टर में हमें constant mesh gearbox देखने को मिलता है साथी इसमें 12 forward plus 12 reverse gear हमें इसमें देखने को मिलते है ब्रेक की बात करें तो oily mers brake इसमें हमें देखने को मिलते है साथी independent clutch भी हम इस ट्रक्टर में देखने को मिलता है बात करेंगे space की तो बीच में काफी सारा space आपको देखने को मिलता है यहाँ पे digital instrumental cluster भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जिसमें आपको oil level उसके rpm सभी और जो भी maintenance में आता है या फिर जिसका indication आपको सामने दिखाई दे रहा है तो इस display में आपको उसका indication भी दिखाई दे जाता है बात करेंगे seat की तो adjustable और काफी comfortable seats आपको इस ट्रक्टर में देखने को मिलती है जो adjustable है यानि कि आप उपर नीचे भी कर सकते है आगे पीछे भी कर सकते है और ऐसे seats की वज़े से आप इस ट्रक्टर पर गंटों तक काम क कर सकते है फिर चाहे वो 10 गंटे हो 12 गंटे हो 24 गंटे हो लगातार आप इस ट्रक्टर पर काम कर सकते है और इस comfortable seat की वज़े से आपको काफी अच्छा मैसूस होगा ट्रक्टर गंटों तक काम करता रहे इसके लिए company में बड़ी 60 लिटर की diesel टैंक भी इस ट्रक्टर में प् पूलते है 540 regular और 540 economical transmission oil भी आप इसमें पीछे से डाल सकते हैं और काफी heavy material hydraulic parts में इसमें यूज किया गया हुआ है इस ट्रक्टर में हमें DCV valve भी देखने को मिलता है जिसकी मदद से हम hydraulic plow hydraulic trailer चला सकते हैं 22 kg की hydraulic lifting capacity हमें इस ट्रक्टर में मिलने वाली है overall ट्रक्टर की बात करें तो ट्रक्टर काफी massive look में हमें इस देखने को मिलता है साथ ही बात करेंगे इसके design की तो design काफी massive काफी aggressive look इसका दिया हुआ है इसका hood साथ ही इसका bonnet इसकी headlight सभी में काफी massiveness हमें इस ट्रक्टर में देखने को मिलता है बात करेंगे अगर इस ट् तता पिछले वाले ट्रायर की साइसा में 1628 की मिलने वाली है, इस ट्रक्टर में जहाँ पर भी काफी सेंसीट्व पार्ट्स है, वहाँ पे ट्रक्टर में हमें काफी सारे कवर्स देखने को मिलते हैं, जैसे की सीट के नीचे, जैसे के स्टार्टर के ऊपर, इस वीडियो में आज हमने देखा कि करतार इंसर्ट 36 ट्रक्टर के क्या स्पेसिफिकिशन्स और पीचर्स है दोस्तो अगर आपको ये ट्रक्टर अच्छा लगा है तो आप करतार के डीडर्शिप पर विजिट कर सकते हैं तथा अगर आपको इस ट्रक्टर के बारे में अधिक जान करी चाहिए या फाइनस के रिगार्डिंग आपको कुछ जान करी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट www.tractorcarvan.com इस साइब वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं या फिर दिये गए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं झाल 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 झाल